2018 में दोस्तों एक्जाम हुआ था बर्ग 2 का और 19 आते हम लोग सोच रहे थे कि युक्ती मिल जाएगी लगबग लगबग बहुत सारे लोगों को लेगिन यहां पर इतने इंतिजार के बाद बहुत ही जादा मायूसी और नराशा कई सारे लोगों के चहरे पर है बहुत ही नराशा आत्में लगी हुई है क्योंकि उनका एक्जाम किलियर हुआ अच्छे नमबर से एक्जाम को क्वालिफाई किया इसके बावजूत भी उन्ह जो है पद नहीं मिल पाएगा यानि कि उन्हें नौकरी नहीं मिल पाएगी कारण यह है कि सिर्फ पचास लोगों को ही नौकरी मिल पाएगी और वो पचास लोग में जो ओपन के लोग होंगे यानि कि ओपन में सिर्फ जादा ज्यादा 12 तीरा लोग ही ओपन में सेलेक्ट ह पाएंगे अगर हम बात करें तो जो बरतमान में पोस्ट बरगवार जो इंडिस्ट्रिविशन है पोस्ट का उसकी according अगर हम बात करें तो दोस्तों इनको बढ़वाना बहुत ज़्यादा जरूजी हो जाता है साइंस की पोस्ट ऐसा नहीं है कि साइंस की पोस्ट का उल लिख नहीं है आर्टे एक्ट टूथाउजन नाइन की बैत कर रहा हूं है नाइन्टी नहीं आर्टे एक्ट टूथाउजन नाइन में स्पश्ट रूप से दोस्तों लिखा हुआ है कि साइंस एंड मैथ मतलब भी कि प्रतिक जो मिडल स्कूल होगा उसमें साइंस एंड मैथ यानि कि दोनों के पोस्ट होगी और दोनों को बराबर की जो हैं प्रास मिक्ता मानेता दे गई है इसके बवजूद गवर्मेंट ने बिज्ञान की जो पोस्ट हैं उनको कम किया है इसके बिरोध में एक महा आंदोलन 20 चन्वरी को होने जा रहा है किस प्रकार से ये आंदोलन होगा किनके नहितरत में हम लोग ड़ने जा रहे हैं तो ये सारी इस बाते मैं आपको इस वीडियो में बता रहा हूँ आप लोग देखेगा और इसको ज़्यादा सी ज़्यादा हो सकता है उतना शेर करिएगा दोस्तो स्कूल सिक्षा विभाग ने ये पोर्टल बनाया हुआ है टीचर स्रिक्रूटमेंट एंड काउंस्टरिंग पोर्टल इस पर आप देख सकते हैं लोग सिक्षन संचाल नाले मधिप्रदेश डीपी आई का ये पूरा का पूरा एक अलग सेक्षन है और दूसरा यहां पर नीचे आदिम जाती कल्यान अभिभाग यानि की प्रदेश मधिप्रदेश का जो ट्राइवल डिपार्टमेंट है उसकी अपनी बेकिंसी से वो अपनी बेकिंसी स्कूद निकालेगा और अनादर जो है वो है डीपी आई की लोक सिक्षन संचालना लेगा यहां पर क्लिक करते हैं तो यहां पर आपको तीन ओप्षन दिखते हैं पहला उच्च मादिमिक दूसरा मादिमिक और तीसरा प्राथमिक तो उच्च मादिमिक की बात करें तो टोटल 15,000 बेकिंसी आई है और हर लगबख सब्जेक्ट के लिए मिनिमम बात करें तो 500 बेकिंसी तो लगबख लगबख हर बिशे के लिए हैं कुछ बेक बिशे को छोड़के कुछ एक में लगबख मतलब जो बहुत ही कम जिन का जिन में फॉर्म आए हैं उनको छोड़के मिनिमम बात करें तो 500, 200, 200 बेकिंसी किसी में हैं किसी में 500 हैं किसी में 1000, किसी में 1700 हैं और सबसे ज़्यादा अंगरे जी में लगबख 2800 बेकिंसी ग्रेट 1 के लिए हैं तो ग्रेट 1 के लिए थो हम यहां से देख सकते हैं यह पूरा का पूरा ग्रेट 1 के लिए जो है दिया हुआ है यहां पे देखेंगे चलिए यहां पर डाउनलूड करने कर चाहिए इसको ऊपन करते हैं तो यहां पर यह पूरी की पूरी वेकंसी आपको दी गई है इसमें हिंदी की बेकंसी सव दी गई हैं यानि की हिंदी की टूटल पद MP के अंदर Grade 2 में स्कूल सीचा विश्चा विवाक के अंद अगर हम बाद करते हैं यहाँ पर सीरियल से तो देख सकते हैं सबसे ज़्यादा पद हैं आपके इंग्लिश के 3381 दूसरी नंबर पर आता है संस्कृit जिसके 772 पदे दूसरी नंबर पर आता है कि यहाँ हम पर चलिए उर्दू को मान लेते हैं कि यह बहुत ही कम जो है मतलब एक प्रिकार से कह सकते हैं कि बहुत कम स्कूल में उर्दू लगबग होती है बहुत कम बच्चे होते हैं तो आप से ठीक है पद मान के चले अठा रहा है लेकिन बात करें हाँ पर बाइलोजी की तो बाइलोजी एक ऐसे सब्जेक्ट है कि ये लगबग हर एक क्लास में इंपोटेंट है हर एक बच्चे के लिए इंपोटेंट है इसके लिए अगर हम बात करें ओनली पचास पद आपके पास आए हैं तो आप समझ सकते हैं कि इसको क्या महत्व दिया गया इनुने प्रत्मिक्ता गडित को दिये थार्ड इनौने जो है सोसल साइंस को दिये तो यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो सब भी आप देख सकते हैं कि कैसे कैसे Bakinci का действiation हुआ है अलग अलग division में इनों ने दिया है بhupal division, सागर division, chumbal division alag-alag division जितने भी संभाग है महध्यपरदिश में उन सब में इनों इनों ने अलग-alag divide कि हैं अब जैसे हम बात करते हैं आपे science के post की चलिए biology की अगर आप biology से आपका BSC है तो आप अगर अतिती सिक्च चके तो आपके लिए एक post रहेगी यानि कि overall MP में सिर्फ MP में overall Bhopal region में आपको Bhopal संभाग में एक post रहेगी और अगर हम देखें तो देखें लगबग लगबग आपको हर एक संभाग में इसी प्रकार से मिलेंगी रिखती है तो अगर आपको EWS भी मिल रहा है अगर आपको कोई और SCST का कोटा भी मिल रहा है तो भी आपके लिए कोई vacancy यहां पर नहीं है कोई vacancy आपको यहां पर नहीं है तो दोस्तों यह जो पूरी के पूरी आन्याए पूर्ण बेवस्ता है या आन्याए पूर्ण यह जो निर्ने हुआ है या जो vacancy आई है देखे इतना इंतजार करते हैं अब भी हरती परिक्षत देने के बाद और उन्हें दो बलगबग दो बरस के समय के बाद उन्हें इतनी से vacancy मिलते हैं तो आप समझ सकते हैं कि कितना जो है उनको बुरा लगता होगा उनके उपर क्या बीट्टे होगी इस चीश को महसूस करना बहुत ज़्यादा जरूरी है जो लोग महसूस कर रहे हैं वो लोग इस वीडियो को लाइक कर दें ज़्यादा ज़्यादा शियर जरूर कर दें चलिए दुस्तों मैं आपको बताता हूँ कि अब इसका निदान किस प्रकार से हम लोग करने की कोशिश कर रहे हैं क्योंकि देखे इतनी से vacancy में कुछ होना नहीं किसी का भी सिर्फ 50 लोगों को job मिल रहे हैं आप वो 50 लोग कौन हैं इसका भी निदारन अभी नहीं किया जा सकता क्योंकि merit में अभी बहुत कुछ उतार चड़ा होना है तो मेरा अनुरोद रहेगा कि आप सभी लोग कुछ भी आपकी rank हो कोई भी rank हो merit में आपकी rank टॉप 5 में top 10 में ही कियो नहीं हो तब भी आपको यहां पर भाग लेना पड़ेगा क्योंकि दोस्तो surety नभी भी नहीं है top 10 में होने के बवजूद surety नहीं है तो मैं आपको बता दूँ कि क्या करना है आप लोगों को चलिए हम इसमें दिखते हैं तो दोस्तो इनको आप जानते होंगे इनका नाम है सुसील महराजी और इनहों ने इस लड़ाई की सुरुवात के थी अगर हम बात करें साइंस के जो भी लोग हैं इसको यह बहुत पहले समझ गए थी कि यह इतनी ही पोस्ट आने वाली है और तब बहुत सारे लोग यह सोच रहे थी कि चुकि अतिती सिख्चक के लिए हैं तो हो सकता है कि नियमित भरती में पोस्ट जादा आए कुछ लोग इस बात को सोच रहे थे कि हो सकता है कि पोस्ट नियमित भरती में सरकार जादा दे दे क्योंकि एतने सारे लोगों को सिर्फ 50 पतों के लिए थोड़ी आवे दिन बुलवाएगी सरकार पर हुआ ऐसा ही हम लोग मतलब मिनिममं भी आकर एक्सिप्ट कर रहे थे हम सभी लोग लगबग तो दोस्तो इसके बारे में एक वीडियो मैंने बनाया था और इसमें मैंने आपसे कहा था कि बिज्ञान के पद को प्रत्म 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 प् तो आप उसको जरूर ध्यान से दो, दोस्तों देख लेए, आपको पूरा केस समझ में जाएगा, पर आप अगर केस ज्यादा नहीं समयना चाहते हैं, डारेक्ट आंदोलर में आके पोस्ट बढ़वानी के लिए प्रयास करना चाहते हैं, तो सुसील महरा जी से संपर्क आपक का नंबर और वाट्सेप ग्रूप आपको दे देता हूं, जिसमें आपको जुड़ना है और उनसे संपर्क करना है, तो दोस्तों आपका सहयोग बहुत ही जादा महरत पूर्ण है, और बिना आपके सहयोग के अंदोलन सफल नहीं हो सकता है, घर वैटने से कुछ होगा नही इसलिए आपको आना पड़ेगा आगे और ये पद बढ़बाने का बहुत महित्पूर्ण प्रियास करना होगा क्योंकि आप सब जानते हैं बहुत बड़ी बेरोजगारी से मधिपरदी से नहीं पूरा भारत जूज रहा है और इस स्तिदी में इतने कम पद और इतने इंद निश्चेत रूप से और आप लोग बहां पर जरूर आईएगा कब होगा कहां पर होगा इसके बारे में आपको जानकरी ग्रूप में मिल जाएगी तो ये उनका नंबर है मैं आपको वाट्सप ग्रूप की लिंक नीचे दे दे रहा हूँ जिसमें आप जाके उनसे संपर् करें और जो भी जानकरी है कोट केस के बारे में पूरी जानकरी के लिए दौनों वीडियो की लिंक मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी है तो उनको जाके देख लें पूरे कोट केस के बारे में जानकरी आपको लग जाएगी आटी एक 2009 के बारे मैं इतना बत भुत चादु कि वो बिज्यान को प्रात्मिक्ता देने की बात करता है, अगर बिज्यान को प्रात्मिक्ता मिलती हैं, तो गडित के जितनी पोस्ट हैं, उससे भी जादा पोस्ट साइंस के आ सकते हैं, यह possibility बन जाती है, अगर आप चाहते हिए कि पंदरा सु तक पोस्ट दोस्तो उतनी ही वेकिंसी आएंगी तो इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ कि आप आईएगा वो ज्यादा से ज्यादा सहयूग करिएगा सुसील जी का और मैं उनका नंबर वगिर आपकी सामने शो हो रहा हैं आप उनसे कॉंटेट करें सहयूग करें उनका गुरूप के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है जोईन करें ज्यादा अपडेट के लिए हमारी वेबसाइट से जोड़े रहें और हमारे पेस्बुक पेज को लाइक कर लें गुरूजी ऑफिशियल को हमारे फेस्बुक पेज पर आपको आंदुलन के बारे में अपडेट मिलते रहेंगे तो हमारा फेस्बुक पेज है इसके बारे में आपको बता दे रहा हूँ तो दोस्तो ये है हमारा फेस्बुक पेज आप जाके यहां पर सर्च कीजेगा और लाइक कर लीजेगा इस पूस पेज को तो यहां पर इस जानकरी मिलते रहेगी जो भी अपडेट आएगा मैं कर लें आप आपको जानकरी मिलती रहेगी और अब इसको बार-बार आप खोल के देखते रहें यहाँ पर जो आंदुलन होगा उसके बारे में पूरी जानकरी में आपको दोंगा सुसील जी का नमपर मैं आपको देदी है वाटसप ग्रूप की लिंक आपको नीचे देदी है अब आपके उपर हैं आप क्या पद बढ़वाना चाते हैं तो आएगा अंदुलन में सयूक करेगा उगर आप चाहते हैं कि आप पद ना बढ़ें यही स्थिति रहे तो आप बिलकुल सयूक मत कीजेगा यहां आपके उपर डिबेंड करता है लेकिन दोस्तो हर एक बिक्र कि बहुत निरास है और इसे स्थिदी में अगर आप सहयोग नहीं करेंगे तो बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि ट्राइवल डिपार्टमेंट में भी यही पद रहेंगे मतलब सरकार को एक्षन नहीं लेगी पद बढ़ाने के लिए क्योंकि आपको यहाँ पर आंदुलन करना ही पड़ेगा तब ही यहाँ पर निश्ची दुरूप से पद बढ़ सकते हैं सुसील जी इसका नेतरे बहुत समय पहले से कर रहे हैं बहुत पहले से उन्हें पता था इन पदों के बारे में कि इतनी पद आएंगे और इससे थोड़े और बूझ ज्यादा एक्सपेक्ट कर रहे थी लेगे इन पद और भी उससे कमाएं तो आप समझ सकते हैं कि क्या इसको लेकर आप लोग को आना चाहिए सारी जानकरी आपको डिस्क्रिप्शन में दी गई हैं दोनों वीडियो के लिंक भी दी गई है तो जाके जरूर देखिएगा इस वीडियो को लाइक शेयर करना बिलकुल मत बूलेगा थैंक यू थैंक यू वरिमिच